गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का सब्जेक्ट है EVS इसमें हम द स्काई के बारे में पढ़ेंगे। When we look up in the open we see the sky above us जब हम ऊपर की तरफ़ देखते हैं, किसकी तरफ़? ऊपर की तरफ़। तो हमें क्या दिखाई दिखाई देता है? आसमान स्काई दिखाई देता है। On a sunny day the sky looks blue और सनी डे पे क्या होता है? यानी कि दिन में जो दिन का जो समय होता है, जब सूरज होता है तो उस टाइम पे आकाश किस तरह का दिखाई देता है? ब्लू कलर का, ठीक है? आप भी कभी देखोगे तो आपको भी वो ब्लू कलर का ही दिखाई देगा। We can see the sun in the sky during the day हम क्या देख सकते हैं? सन को देख सकते हैं दिन के समय। जब दिन होती है, तब हम सन को उस टाइम आसमान में देख सकते हैं स्काई में। The sun gives us heat and light. Sun हमें क्या देता है? लाइट भी देता है और हीट यानी गर्मी भी देता है। The sun is hot like a ball of fire. Sun क्या है? किस तरह दिखता है? एक आग के गोले की तरह दिखता है। Every morning the sun rises in the east and brings a new day. हर दिन, हर सुबह जो होती है, वो उस समय क्या होता है? ईस्ट में यानी कि पूरब दिशा में सूरज हमेशा पूरब दिशा में ही उगता है, ठीक है? और हमारे लिए कुछ कुछ new new things, new new अच्छे अच्छे दिन लाता है हमारे लिए। हर दिन हमारे लिए हर नया दिन लाता है। Every evening the sun sets in the west. और जो सन सेट होता है यानी कि सूरज अस्त होता है, वो कौन सी दिशा में होता है? वेस्ट में, यानी कि पश्चिम दिशा में सूर्य अस्त होता है। It becomes dark and night falls. और वो क्या हो जाता है, जब सूरज जैसे अस्त होता जाता है वैसे वैसे ही डार्क शाम होती जाती है, यानी कि अंधेरा होता जाता है, ठीक है। ओपन your arms, अपने हाथों को खोलो एंड फेस द राइजिंग, और अपने फेस को किसकी तरफ करो? जहाँ सन उग रहा है, ठीक है, यानी कि उदय हो रहा है। You will facing east, तुम्हारा जो फेस है वो किसकी तरफ रहेगा? ईस्ट की तरफ, यानी कि जहाँ सूरज उगता है उसकी तरफ रहेगा। And west will be behind you, और तुम्हारी जो बैक साइड है, जैसे अपन इस तरीके से खड़े हैं और सन यहाँ से राइज हो रहा है ना, उग रहा है, उदय हो रहा है, तो इसका फेस इस तरफ है, यानी कि ईस्ट की तरफ है, और जो वे, वेस्ट है वो बिल्कुल बिहाइंड यानी कि पीछे की तरफ है, तो वो हो गया उसका वेस्ट यानी कि पश्चिम दिशा। Your right arm indicate north, हमारा राइट आर्म जो राइट हैंड है हमारा वो किसको इंडिकेट करता है? नॉर्थ डायरेक्शन होता है, ठीक है, यानी कि उत्तर दिशा होती है। और साउथ दक्षिण दिशा को कहते हैं, ठीक है, यानी कि राइट हैंड ये, ये वाला नॉर्थ हो गया और ये वाला साउथ हो गया। आगे वाला यहाँ पे जहाँ सूरज उग रहा है वो हो गया ईस्ट और ये पीछे वाला वेस्ट हो गया, ठीक है। At night we see many stars twinkling in the sky. रात को हम क्या देखते हैं? बहुत सारे स्टार्स देखते हैं नाइट में, है ना।
We also see on the see the moon अब हम मून के बारे में भी पढ़ेंगे इसमें। तो मून के बारे में क्या है? इसमें हम पढ़ेंगे the moon is nearer to the earth than the sun जो मून है वो सन के बिल्कुल पास में है कंपैरिजन सन से। यानी कि सन थोड़ा दूर है और मून ज़्यादा पास है अर्थ के। Thus it looks of the same size as the sun और वो किसकी तरह दिखता है? साइज़ में सेम सन के जैसा ही दिखता है। ठीक है कभी कभी आपने देखा होगा सन का भी साइज़ वैसा ही रहता है जैसा मून का रहता है। But it much much smaller लेकिन वो क्या होता है मून बहुत छोटा होता है। दिखता वो सेम है साइज़ में कि सन और मून का साइज़ सेम होगा बट सन से छोटा होता है moon. The moon shines with the light of the sun क्या करता है? सन की तरह चमकता रहता है ना moon. The moon moves round the earth और मून मून क्या करता है? जो चंद्रमा होता है वो पृथ्वी के चारों तरफ़ मूव करता रहता है। The moon appear to change the shape every day और मून हर दिन अपनी शेप को यानी कि अपने जो आकार उसको चेंज करता रहता है। When the moon appears round like a ball जब मून क्या होता है, एक बॉल की तरह होता है पूरा गोल यानी कि इस तरीके से तो उसको फुल मून डे कहते हैं। और जिस दिन मून नहीं होता, जैसे जिस दिन बिल्कुल भी मून आपको इस तरीके से दिखाई कभी कभी होता है ऐसा कि अपन को मून दिखाई नहीं देता तो उस दिन क्या होता है it is a call the new moon day तो उस दिन न्यू मून डे होता है। There is no air and water on the moon जो मून है, उस पर न पानी है, न हवा है। That is that is why there is no life तो वहाँ पर क्या है, कोई लाइफ नहीं है, ठीक है? यानी कि वहाँ पानी नहीं है तो वहाँ पे कोई रह भी नहीं सकता। अब हम स्टार्स के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्स में है there are many star in the sky we can not see them during the day because there are many star in the sky sky पे यानी आसमान में बहुत सारे स्टार्स हैं। We can not see them during the day हम दिन में उनको नहीं देख सकते because of bright light to the sun क्योंकि जो आ, सूरज की जो रोशनी होती है वो इतनी ज़्यादा होती है कि उसके वजह से रात दिन में वो तारे दिखाई ही नहीं देते। इतना उजाला रहता है आसमान में ऊपर अगर आप कभी भी देखेंगे दिन के टाइम में तो आपको कभी भी स्टार्स नहीं दिखाई देंगे। Because of bright light of the sun at night the stars are visible और रात को क्या होता है? स्टार्स विजिबल हो जाते हैं, यानी कि देखने लायक हो जाते हैं। They are very far away from the earth और वो क्या होते हैं? हमारी पृथ्वी से, धरती से बहुत दूर होते हैं। Some stars are bigger and some and brighter than the sun और कुछ स्टार जो होते हैं, बहुत बड़े होते हैं और चमकदार होते हैं सन से भी। जो सन होता है ना, उससे भी बड़े होते हैं और चमकदार होते हैं। But they look so small because they are very far लेकिन वो हमें क्या दिखते हैं? बहुत छोटे छोटे दिखते हैं। क्यों? क्योंकि हम इनको पृथ्वी से देख रहे हैं। और पृथ्वी से हम कोई भी चीज़ ऊपर देखेंगे तो वो छोटी ही दिखाई देगी, ठीक है?
Some stars group together to form an interesting pattern. और कुछ स्टार्स क्या होते हैं, जैसे मान लो आप कभी आपने देखा होगा, कभी कभी होता है ऐसा, हर रोज़ नहीं होता, कुछ स्टार्स एक ग्रुप के रूप में पैटर्न बनाते हैं। जैसे कुछ दिन पंद्रह बीस स्टार एक साथ होते हैं तो कुछ कुछ अलग अलग पैटर्न हम उनको इमेजिन करेंगे ना, कभी कभी देखेंगे तो वो कभी हमें हॉर्स के रूप में दिखेंगे, कभी कोई ऐसा लगेगा कि कोई घर बना हुआ है उनसे। इस तरीके से कभी कभी इमेजिनेशन करना। अगर कोई आपको ग्रुप में बहुत सारे दिख रहे हों एक साथ स्टार ऊपर आसमान में, स्काई में, तो आपको भी आप फील करोगे इस चीज़ को कि हाँ यार कुछ इससे कुछ बना हुआ है। तो वही चीज़ है। One such pattern is the great bear. और कुछ पैटर्न इस तरह के ही बनाते हैं, वो जैसे बियर की तरह दिखता है, भालू की तरह, तो उसको बी, और वो किसकी तरह दिखता है, लुक लाइक अ बियर, ठीक है। तो भालू की तरह आपको जब भी आप आसमान में देखोगे तो आपको स्टार्स में कभी-कभी कुछ कुछ चीज़ें दिखाई देगी, जैसे घोड़े दौड़ रहे हैं, है ना, कोई क्रोकोडाइल बना हुआ दिख जाएगा उससे, इस तरह की, इस तरह की चीज़ें आपको उसमें दिख जाएँगी अगर आप अलग अच्छे से इंटरेस्ट करके देखोगे तो, इमेजिनेशन लगाकर देखोगे तो अपनी, ठीक है। तो ये आज का वर्कशीट अब हम करेंगे। Tick the correct option. The sun is a planet, star या बोथ। तो स्टार है। The sun set in the, sun set किधर होता है? इवनिंग, कहाँ होता, कब होता है? इवनिंग में, मॉर्निंग में या आफ्टरनून में? इवनिंग में। The moon moves around the, moon moves किसके, जो मून मूव्स करता है वो किसके चारों तरफ करता है? सन के, अर्थ के या स्टार के? सन के। The pattern form by star are called the patterns, groups, constellations. तो कॉन्स्टलेशन आएगा इसमें, ठीक है। अब है fill in the blanks with the help of words given in box. यहाँ पे हिंट बॉक्स में दिया हुआ है moon, heat, light, morning, evening. तो we get heat and light from the sun. When the sun rises it is morning. The moon shines at night. When the sun set it is, मतलब जब सन अस्त होता है तब क्या होता है? Evening. Choose and write the correct word. The sun is a big ball of ice का या फायर का? सन को किसका बॉल कहा गया है, आइस का या फायर का? तो फायर पे राइट टिक लगाना है आपको इस तरीके से। The sun rises sets in the morning. Morning में सनराइज होता है या उदय होता है या अस्त होता है? राइज होता है। और इन द इवनिंग में क्या होता है? सेट होता है, राइज होता है, सेट होता है, अस्त होता है ना। The moon shine with the light of sun या स्टार्स। तो यहाँ पर आएगा सन।
One such pattern is one such pattern is the great deer और ग्रेट बियर। किसकी तरह दिखाई देता है एक पैटर्न? बियर की तरह, तो यहाँ पर आएगा ग्रेट बियर, ठीक है। अब है who am I, I twinkle at night, मैं नाइट में ट्विंकल ट्विंकल होता हूँ, तो वो कौन है? Star. I rise in the east in the morning, मैं पूरब में उगता हूँ मॉर्निंग में, तो वो क्या है? Sun. I give light at night, मैं लाइट देता हूँ रात में, तो ये हो गया moon. I am hot ball of fire, मैं आग के गोले की तरह हूँ, गरम गो, तो वो है सन, ठीक है। इस तरीके से आपको ये फिल करना है। Answer the following questions. Why do star look so small? हमें स्टार्स क्यों छोटे दिखाई देते हैं? Because they are very far away from the earth, क्योंकि वो अर्थ से बहुत दूरी पर हैं। What is the shape of the sun? The shape of the sun is round. What is the colour of the sky at night? Black colour, dark हो जाता है ना। Why is night dark? Night dark क्यों होती है? Because the sun sets in the night so night is dark, क्योंकि उस टाइम सन अस्त हो जाता है और वो मून राइज होता है, ठीक है। तो मून आते ही और स्टार्स आते ही नाइट हो जाती है, तो डार्क हो जाता है अपने आप ही। ओके, तो ये आपको वर्कशीट इस तरीके से कंप्लीट करनी है। Thank you.